त्रिपुरा में हुई हिंसा की आग महाराष्ट्र में फैल गई है। राज्य के कई शहरों में प्रदर्शन हो चुके हैं और अमरावती, नांदेड़, मालेगांव में ये रैलियां हिंसक हो गई हैं। पूर्व मुख्यमंत्री और विपक्ष के नेता देवेंद्र फडणवीस ने घटना पर गंभीर चिंता व्यक्त की है और राज्य सरकार का इस पर ध्यान खींचा है।
त्रिपुरा में कथित सांप्रदायिक हिंसा की घटनाओं से देश के कुछ राज्यों में हिंसा की आग फैल गई, जिसमें महाराष्ट्र बुरी तरह झुलस रहा है। पिछले कुछ दिनों से तनाव की स्थिति बनी हुई है। इससे जुड़े कुछ पोस्ट सोशल मीडिया पर वायरल भी हुए हैं। हालांकि पुलिस ने तथ्य स्पष्ट किया है कि त्रिपुरा में हुई घटना केवल एक अफवाह मात्र है। पर इस बीच त्रिपुरा में हुई घटनाओं के विरोध में मुस्लिम संगठन देश के कई हिस्सों में बंद कर रहे हैं। महाराष्ट्र के अमरावती, मालेगांव, नांदेड़, हिंगोली और परभणी में भी आज विरोध रैलियां की गईं। इन रैलियों में भारी भीड़ देखी गई। अमरावती, मालेगांव और नांदेड़ में मोर्चे ने हिंसक मोड़ ले लिया। मोर्चाकारों ने कई दुकानों में तोड़फोड़ की है और कुछ जगहों पर पुलिस को भी निशाना बनाया गया है। इससे तनावपूर्ण स्थिति पैदा हो गई है और पुलिस को कानून व्यवस्था बनाए रखने की भारी चुनौती है। स्थिति को नियंत्रित करने के लिए पुलिस सुरक्षा कड़ी कर दी गई है और वरिष्ठ पुलिस अधिकारी स्थिति को संभाल रहे हैं। इसके बावजूद लोग और पुलिस वाले पत्थरबाजी में घायल हो रहे हैं। फडणवीस ने इन मोर्चों पर उंगली उठाते हुए अपनी चिंता जाहिर की है।
त्रिपुरा में जो घटना घटी ही नहीं, उसके ऊपर जिस प्रकार से दंगे महाराष्ट्र में हो रहे हैं, ये बिल्कुल गलत है। त्रिपुरा की जिस मस्जिद को जलाया, इस प्रकार की अफवाह उठाई गई, वहां की पुलिस ने उस मस्जिद के फोटो भी जारी किए हैं और सोशल मीडिया पर जाली फोटो जो दिए हैं उसका भी पर्दाफाश किया है। बावजूद उसके महाराष्ट्र में जिस प्रकार से मोर्चे निकाले गए और विशेष रूप से उन मोर्चों में जो हिंसा की गई और हिंदू समाज के दुकानों को जलाने का प्रयास किया गया, हम इसकी निंदा करते। साथ ही में अमरावती में जो घटना हुई, जिस प्रकार का कल मोर्चा निकला, फिर आज उसके ऊपर रिएक्शन हुई, ये सारा अस्वस्थ करने वाला माहौल है। मैं अमरावती के लोगों से निवेदन करना चाहता हूं, विनती करना चाहता हूं, हमारा जो सामाजिक सौहार्द है इसको वो कायम रखे, कोई भी हिंसा न करे। हिंसा करना बिल्कुल गलत होगा और झूठी चीजों के ऊपर इस प्रकार से भड़कना और भड़काना ये भी गलत बात होगी। लेकिन इसके साथ-साथ सरकारी पार्टी के लोग स्टेज पर जाकर जिस प्रकार से भड़काने वाला भाषण देते हैं और उसके बाद मोर्चे निकलते हैं, इसका भी कहीं ना कहीं इसकी सुध ली जानी चाहिए, उनके ऊपर भी कार्रवाई होनी चाहिए। और सरकार ने ये कौन सी साजिश के तहत झूठी अफवाहों पर मोर्चे निकालकर हिंसा फैलाने का प्रयास किया जा रहा है, इसके ऊपर भी कार्रवाई करनी चाहिए।
कैमरा पर्सन राजकुमार मोहड़ के साथ अभिषेक पानसी, BCN news, nagpur.